हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम देखने वाले हैं लाइनक्स के ऊपर आप कैसे सेटअप कर सकते हैं, यानी कि जिन स्टूडेंट्स के पास में लाइनक्स पीसी है या लाइनक्स लैपटॉप है, यानी कि उनके लैपटॉप के अंदर जो ओएस है वो लाइनक्स है, तो वो कैसे Android Studio को सेटअप कर सकते हैं अपने ओएस के ऊपर। तो सबसे पहले हमको कहाँ चलना है, ब्राउजर के अंदर। तो जो भी आपने ब्राउजर डाउनलोड कर रखा है अपने लाइनक्स ओएस के अंदर, यानी आप क्रोम को भी यूज कर सकते हैं, उसका प्री डिफाइंड ब्राउजर को भी यूज कर सकते हैं, या फिर आप फायरफॉक्स को भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने तो यहाँ मैंने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको जाना है Android Studio लिखना, सिर्फ और सिर्फ Android Studio लिखना है, या फिर developer dot android dot com भी आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिर्फ सिंपल सा लिखूंगा Android Studio। जैसे ही मैं Android Studio ओपन करता हूँ, यहाँ पे आपको यहाँ पे पहले तो ऐड दिखेगा, आप, इस, आप इसके ऊपर भी क्लिक करेंगे तो आप उसी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे और नीचे यहाँ पे आपको वेबसाइट दिख रही है, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी और इस वेबसाइट के ऊपर एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो डिटरमाइन कर रहा है कि आप जिस पर्टिकुलर ब्राउजर से आए वो ब्राउजर वो किस पर्टिकुलर ओएस के ऊपर रन हो रहा है। दैट मीन्स जब मैंने लाइनक्स का सेटअप किया था तो ये सेम वेबसाइट बता रही थी कि आप जो डाउनलोड करना चाहते हैं वो किसके लिए करना चाहते हैं। ऑटोमेटिकली देखो इसने आइडेंटिफाई कर लिया अभी के केस में लाइनक्स। तो जब मैंने विंडोज के लिए गया था तो उसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके बताया था कि आप विंडोज के ऊपर सेटअप करना चाह रहे हैं तो यहाँ से डायरेक्टली विंडोज वाला इंस्टॉलेशन जो है वो डाउनलोड कर ले। देन मैंने मैकोस के ऊपर जब सेटअप किया, देन उसके लिए भी developer dot android dot com वाली वेबसाइट ओपन करी। जैसे ही मैंने उसको ओपन किया तो उसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके बताया कि दैट यहाँ पे आप कौन सा ओएस यूज कर रहे हैं और वो ओएस यहाँ पे ऑप्शन आ गया और वो ओएस के रिगार्डिंग जो भी फाइल्स आपको रिक्वायर्ड है वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वही सेम केस हमारे साथ लाइनक्स में भी हुआ। जैसे मैं लाइनक्स के थ्रू अगर developer dot android dot com open करता हूँ तो ये कुछ यहाँ पे डिटरमाइन करके बता रहा है कि download Android Studio for Linux sixty four bit, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको मल्टीपल ऑप्शन चाहिए, यानी कि आप डाउनलोड तो इस पे कर रहे हैं लेकिन सेटअप आप किस पे करने वाले हैं, विंडोज के ऊपर, तो उसके लिए यहाँ पे आप डायरेक्टली विंडोज का ऑप्शन भी मिल जाएगा आपको। नीचे आप यहाँ देख सकते हैं सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे Linux sixty four, Mac sixty four, Windows sixty four. यहाँ पे आपको जितने भी ओएस करंटली वर्किंग है, पॉपुलर इन डिमांड है, उन सारे ओएस के लिए जो भी रिक्वायर्ड फाइल्स हैं फॉर सेटअप वो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगी, तो आप मैनुअली भी डाउनलोड कर सकते हैं। बट इसने हमको आइडेंटिफाई करके बता दिया कि लाइनक्स के लिए है, तो यहाँ जो फाइल्स आपको दिखेगी वो लाइनक्स रिगार्डिंग है। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आपसे पूछेगा, आपको आई हैव रीड, आप सारी टर्म्स एंड कंडीशन एक बार देख लीजिएगा और देखने के बाद में आपको क्या करना है, I have read and agree with the about terms and condition, और उसके बाद में आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि मैंने इस पर्टिकुलर फाइल को पहले से डाउनलोड कर रखा है इसलिए मैं इसको वापस डाउनलोड नहीं करूंगा। आपके लिए फर्स्ट टाइम होगा तो आप इस पर्टिकुलर फाइल को डाउनलोड कर लेना। ये रेंज करेगी 800 एमबी से लेके 1000 एमबी तक, यानी कि 1 जीबी तक। तो 1 जीबी कम की साइज में ये फाइल होगी, अराउंड 877 एमबी की होगी। और इसको आप थोड़े दिन बाद डाउनलोड करेंगे तो इसकी जो साइज है वो बढ़ सकती है, क्योंकि, क्योंकि जैसे जैसे Android Studio के नए नए वर्जन आ रहे हैं तो ये जो फाइल की साइज है वो बढ़ सकती है। फॉर एग्जाम्पल जब इनिशियली Android Studio सेटअप करते थे तो उस समय जो Android Studio की साइज रहती थी वो 600 से 700 के बीच में रहती थी, और अभी आप देख सकते हैं कि आपको करंट जो Android Studio डाउनलोड करने को मिल रहा है वो अराउंड 800 या 900 एमबी के बीच की स्पेस देता है।
ठीक है, तो हो सकता है कुछ पर्टिकुलर टाइम के बाद जब इसको डाउनलोड करें तो उस समय जो इसकी फाइल की साइज़ है वो बढ़ सकती है। तो अभी के लिए अराउंड 877 एमबी के आसपास की ये फाइल रहेगी। जैसे ही डाउनलोड हो जाए, जहाँ पे भी आपने उसको डाउनलोड कर रखा है, जैसे मैंने यहाँ डाउनलोड फोल्डर्स बना रखा है, आपने अगर गूगल क्रोम में सेटिंग्स में जाके डिफरेंट फोल्डर दे रखा है डाउनलोड के लिए, तो वो फोल्डर में जाके आप देखेंगे, नहीं तो बाय डिफॉल्ट जो डाउनलोड फोल्डर होता है वहीं आपकी डाउनलोड फाइल्स मिलती है। तो यहाँ मैं देख सकता हूँ कि वो जो फाइल हमने डाउनलोड करी थी वो यहाँ पे आ चुकी है। और इसको क्या करना है, सबसे पहला आपको क्या करना है, इसको अनजिप करना है। तो ये एक जिप फॉर्मेट में फाइल है, इसको आपको अनजिप करना। अनजिप के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक्सट्रैक्ट टू कर देना। एक्सट्रैक्ट टू में आपसे फाइल पूछेगा, अगर आप कोई फोल्डर सेलेक्ट करके उसमें अनजिप करना चाहते हैं तो वो यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट हेयर। जैसे आप एक्सट्रैक्ट हेयर करेंगे, हेयर इन द सेंस यहीं पे आपकी वो फाइल जो है वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो एक्सट्रैक्ट हो रही है प्रोसेस में। ठीक है, अब मैं आपको पहली वाली चीज़ क्यों बताई एक्सट्रैक्ट टू वाली, क्योंकि अगर आप अपना सेटअप फोल्डर कहीं अलग फोल्डर में मेंशन करना चाहते हैं, डाउनलोड में नहीं रखना चाहते हैं, तो आप एक्सट्रैक्ट टू और वो फोल्डर को मेंशन कर सकते हैं, तो जितनी भी अनजिप फाइल है वो उस पर्टिकुलर फोल्डर में चली जाएगी। तो जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट होगा, ये अभी अनहाईलाइटेड है फोल्डर, ये हाईलाइटेड होने लग जाएगा फोल्डर, एंड देन हम इसको यूज कर सकते हैं। फिर हम इससे आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब ये हाईलाइटेड हो चुका है, यानी कि इसके डबल क्लिक के ऊपर मैं इसके अंदर जा सकता हूँ। ये कौन सा फोल्डर है जिसके अंदर हमने एक्सट्रैक्ट किया था, ठीक है, तो हमने डायरेक्टली एक्सट्रैक्ट हेयर किया था, तो उसने उसी नाम से, जिस नाम से हमारी जिप फाइल थी उसी नाम से एक फोल्डर क्रिएट कर दिया। इसके अंदर जैसे ही मैं ओपन करता हूँ तो मेरे को एंड्रॉइड हाइफन स्टूडियो नाम से एक फोल्डर मिलता है। इस पर आप डबल टैप करें तो यहाँ पे आपको इतनी सारी फाइल्स मिल जाती है जो काम आएगी आपके एंड्रॉइड सेटअप के लिए। ठीक है, और यहाँ पे आपको एक फाइल भी मिल जाएगी कैसे आपको इंस्टॉल करना है Android Studio को लाइनक्स के अंदर। तो सेकंड स्टेप क्या करना है, आपको बिन में जाना है और यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन इन टर्मिनल ओपन कर देना है। मतलब ये जो पाथ है इस पाथ पे हमने टर्मिनल को ओपन कर दिया है। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं तो जो हमारा पाथ है डाउनलोड्स के अंदर Android Studio का फोल्डर है, उसके अंदर एंड्रॉइड हाइफन स्टूडियो नाम का फोल्डर है, उसके अंदर बिन नाम का फोल्डर है। अब इसके अंदर हमको क्या करना है कि हमको एक डॉट एस एच फाइल को एग्जीक्यूट करवाना है यहाँ पे। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, डॉट फॉरवर्ड स्लैश और उसके बाद में स्टूडियो डॉट एस एच। अब हमने इसको यहाँ पे क्यों ओपन किया उसका रीजन मैं बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक फाइल है स्टूडियो डॉट एस एच, ये आपके Android Studio की फाइल है, यानी ये एक तरह से शॉर्टकट फाइल है जिसके क्लिक के ऊपर आपकी क्या होगी, जो आपका Android Studio सॉफ्टवेयर है वो ओपन होगा। तो हमको इसको पहले ओपन करवाना है, यानी कि हम इसको रन करवाना चाहते हैं। तो रन करवाने के लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करवाने वाले हैं। एग्जीक्यूट कराने के लिए लिनक्स के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, dot forward slash studio dot S H और एंटर कर दें। तो जैसे ही आप एंटर करेंगे तो ये कुछ प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में आ गया वेलकम Android Studio. नेक्स्ट करना है आपको, जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे आ रहा है choose the type of setup you want for Android Studio. यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड कर देना है, नेक्स्ट कर देंगे अब इसके बाद में। देन आप यहाँ पे कोई थीम सेलेक्ट कर सकते हैं बाय डिफॉल्ट ड्रैकुला या लाइट में से, तो मैं यहाँ पे डार्क थीम सेलेक्ट कर लेता हूँ, नेक्स्ट कर देते हैं इसके बाद में। उसके बाद में यहाँ पे क्या होता है, एक एस डी के फाइल्स होती है, यानी कि उसको हम कहते हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टूल किट। अब ये कहाँ काम आती है, ये काम आती है आपकी डॉट ए पी की फाइल क्रिएट करने में।
तो हम जो कोड लिखेंगे आईडी के अंदर वो हम किसके लिए लिख रहे हैं, एक प्रोजेक्ट के अंदर लिख रहे हैं, यानी हम करना क्या चाहते हैं कि ऐप बनाना चाहते हैं। अब ऐप बनाने के बाद उसको टेस्ट कैसे करेंगे या दूसरे फोन में चलाएंगे कैसे, उसके लिए आपको क्या चाहिएगा, एक डॉट एपीके फाइल चाहिए। क्योंकि अगर आपको एंड्रॉइड फोन के अंदर आपकी ऐप को चलाना है तो एंड्रॉइड मैनेजर क्या रिक्वेस्ट करेगा आपसे, डॉट एपीके फाइल रिक्वेस्ट करेगा उस पर्टिकुलर ऐप के लिए। तो ये जो हमारा एसडीके कंपोनेंट है ये क्या करेगा, रन टाइम में जो हमारा प्रोजेक्ट हमने क्रिएट किया है, जो कोडिंग हमने करी है, उसके अकॉर्डिंग एक डॉट एपीके फाइल क्रिएट करेगा with the help of Gradle files, जो आपको रन टाइम में आगे पता चलेगा कि बिल्डिंग जो प्रोसेस होती है वो इसी के थ्रू होती है। तो बिल्डिंग प्रोसेस क्या करती है, डॉट एपीके फाइल को जनरेट करती है, या मैं कहूँ तो क्रिएट करती है हमारे कोड के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो वो फाइल जब क्रिएट हो जाएगी तो उसके बाद में जो डॉट एपीके फाइल है जिस भी एंड्रॉइड फोन को मैं दूंगा वो एंड्रॉइड फोन उस एपीके फाइल को इंस्टॉल कर पाएगा और हमारी ऐप को रन कर पाएगा, ठीक है। तो उसके लिए हमको डॉट एपीके फाइल बनाना जरूरी है और यहाँ पे ये कुछ सेटिंग्स है जो हमको देनी पड़ेगी। तो यहाँ देख सकते हैं आपको टोटल डाउनलोड साइज 1.46 जीबी, जेडीके भी अपना आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे इंस्टॉल होगा और ये उसकी कंपोनेंट्स की साइज है। और यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, नेक्स्ट। अब यहाँ पे आ रहा है we have detected that your system can run the Android emulator in accelerated performance mode. तो विंडोज के अंदर होता है हेक्सम और इसके अंदर होता है केवीएम, तो ये आपको एनेबल करना पड़ेगा। तो आप यहाँ से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे केवीएम के रिक्वायर्ड जो भी फाइल्स हैं वो यहाँ पे इंस्टॉलेशन आप कर सकते हैं। ये तब रिक्वायर्ड होगी जब आप एमुलेटर जब ओपन करेंगे। एमुलेटर का मतलब हो गया वर्चुअल डिवाइस। जब आप अपने Android Studio के थ्रू वर्चुअल डिवाइस ओपन करेंगे क्रिएट करने के बाद में, तो उसके बेस्ट एक्सपीरियंस के लिए, एक्सेलरेटेड परफॉर्मेंस के लिए हम इस पर्टिकुलर केवीएम का यूज करते हैं। That means kernel based virtual machine, ठीक है। तो उस समय आप चाहे तो यहाँ जाके कॉन्फ़िगर करना है, दैट मीन्स आपको केवीएम सेटअप करना है अपने इस लाइनक्स ओएस के ऊपर। तो उसके बाद आप हाई परफॉर्मेंस एमुलेटर को यूज कर पाएंगे। देन आपको यहाँ पे फिनिश कर देना है। फिनिश करने के बाद में ये सेटअप चलेगा, मतलब जो फाइल्स रिक्वायर्ड है वो डाउनलोड होगी और यहाँ पे डाउनलोड प्रोसेस में चलता रहेगा। और जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद में खुद से सेटअप भी करेगा उसको, और सेटअप करने के बाद नीचे आ जाएगा your Android SDK is up to date, ठीक है। उसके बाद में हमको फिनिश करना है। अभी देखो फिनिश के ऊपर मैं नहीं जा सकता, ये डिसेबल्ड है। जैसे ही ये फिनिश हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो यहाँ पे फिनिश का ऑप्शन आ जाएगा, अनेबल्ड हुआ हुआ, उस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा जो Android Studio है वो सेटअप हो जाएगा। उसके बाद भी जब हम पहला प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो कुछ फाइल्स रिक्वायर्ड रहेगी जो फर्स्ट टाइम ही इंस्टॉल होगी। तो इस पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए भी आपको इंटरनेट देना पड़ेगा। मतलब जब आपने एंड्रॉइड को डाउनलोड कर दिया तो उस समय तो आपको इंटरनेट रिक्वायर्ड था ही, बट इस पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए सेटिंग अप Android Studio के लिए भी आपको क्या चाहिएगा, इंटरनेट चाहिएगा, क्योंकि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि एसडीके के जो कंपोनेंट्स हैं वो डाउनलोड हो रहे हैं। देन जब आप फर्स्ट टाइम एक प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो 55.5 एमबी की एक फाइल होती है जो फर्स्ट टाइम जब आप प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तब सेटअप की जाती है। तो वो फाइल पहले डाउनलोड होगी फिर सेटअप होगी, तो उसके लिए भी इंटरनेट रिक्वायर्ड होगा। तो जब तक आपका Android Studio सेटअप ना हो जाए आप अपने इंटरनेट को ना तो डिस्कनेक्ट करें, अगर केबल कनेक्टेड है तो केबल को भी हटाएं नहीं अपने पीसी या लैपटॉप से, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर प्रोसेस को कंप्लीट होने देते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Android S D K is up to date लिखा हुआ आ चुका है और यहाँ पे क्रिएटिंग वर्चुअल डिवाइस के बाद में एक डिफॉल्ट वर्चुअल डिवाइस भी ऑटोमेटिकली इसने क्रिएट कर दी है। और यहाँ पे फिनिश का ऑप्शन जो है वो हाईलाइटेड हो गया, यानी कि पहले डिसेबल था अब अनेबल्ड हो चुका है। आपको फिनिश पे आप क्लिक कर देना है। जैसे आप फिनिश करेंगे तो आपका जो Android Studio है वो ओपन हो जाएगा, जो उसकी इंट्रो स्क्रीन है वो सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंट्रो स्क्रीन जो है, जो स्टार्टिंग स्क्रीन है वो ओपन हो चुकी है। यहाँ से आप कोई भी Android Studio का प्रोजेक्ट ओपन कर सकते हैं या क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट पे हम क्लिक करते हैं। देखो मैं ये ओपन करके क्यों बता रहा हूँ आपको प्रोजेक्ट, क्योंकि स्टार्टिंग में भी कुछ फाइल्स इंस्टॉल होगी और हमको कैसे पता करना है कि अब हमारा Android Studio जो है वो रेडी टू यूज हो गया है। तो इसीलिए मैं एक डमी प्रोजेक्ट क्रिएट करके आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने फिनिश किया है। फिनिश करने के बाद में ये हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया और अभी भी आप देख सकते हैं ये फाइल्स डाउनलोड होगी और जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट होगा, सेटअप होने के बाद में यहाँ पे एक फाइल क्रिएट होगी, एक जावा फाइल क्रिएट होगी और एक एक्सएमएल फाइल क्रिएट होगी। आपको एक्सएमएल वाली फाइल पे क्लिक करना है और वहाँ पे आपको एक यूआई में आपकी फ़ोन की स्क्रीन दिखेगी। ठीक है, अगर वो फ़ोन की स्क्रीन विजिबल हो जाए दैट मीन्स आपका जो Android Studio है वो रेडी टू यूज हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइल डाउनलोड हो रही है और मैं एक्सएमएल में चला जाता हूँ। यहाँ एक्सएमएल में अभी भी देखो लोडिंग आ रहा है। जब तक ये लोडिंग आ रहा है दैट मीन्स या तो कोई प्रोसेस चल रहा है या फिर अभी तक कुछ फाइल्स है जो डाउनलोड नहीं हुई है और आपका सेटअप जो है अभी तक कंप्लीट नहीं है। तो उसको हम कंप्लीट तभी कहेंगे जब यहाँ पे आपको स्क्रीन दिखने लग जाए, यहाँ पे आपको एक पूरी यूआई दिखेगी, आपके फ़ोन की एक स्क्रीन दिखेगी। अगर वो विजिबल हो जाए दैट मीन्स आपका जो Android Studio है वो रेडी टू यूज है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Android Studio है वो सेटअप हो चुका है और जितनी भी फाइल्स रिक्वायर्ड थी वो डाउनलोड हो चुकी है और डाउनलोड होने के बाद में सेटअप हो गई, सेटअप होने के बाद में बिल्डिंग प्रोसेस स्टार्ट हुई, उसके बाद में इनिशियलाइजेशन हुआ और जो हमारा Android Studio है वो रेडी टू यूज है। अब जितनी बार भी आप नेक्स्ट टाइम प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तब आपको इंटरनेट की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। आप डायरेक्टली अपने नए प्रोजेक्ट को क्रिएट कर सकते हैं और अपनी कोई नई एप्लीकेशन को बना सकते हैं बिना किसी इंक्लूजन के। तो यहाँ पे अगर आपको ये स्क्रीन देखने को मिल जाती है, यानी कि जो आपको यूआई दिख रही है, अगर यूआई आपको ऐसे दिख जाती है जो हमारी फ़ोन की एक स्क्रीन होती है, तो वो अगर आपको ये देखने को मिल जाती है दैट मीन जब हम एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो ये एक एक्टिविटी क्रिएट करता है, यानी कि एक स्क्रीन क्रिएट करता है और वो स्क्रीन ही हम देख रहे हैं। ये क्यों देख रहे हैं? क्योंकि इससे हम पता लगा सकते हैं कि हमारा जो Android Studio है वो रेडी टू यूज हुआ कि नहीं हुआ। मतलब अगर ये फाइल शो हो रही है, मतलब ये विजिबल हो रहा है, that means Android Studio is ready to use. अगर यहाँ पे लोडिंग आ रहा है या किसी वजह से एरर शो हो गई राइट हैंड साइड में, यानी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, अभी तक आपका Android Studio सेटअप नहीं हुआ है, ठीक है। And in most of the cases ये आपको स्क्रीन विजिबल हो जाएगी और अब से आप अपने Android Studio के ऊपर प्रोग्रामिंग स्टार्ट कर सकते हैं, यानी कि आप अपनी एंड्रॉइड ऐप बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.